हेलो एवरीवन, अभी एक बिल्कुल नई अपडेट आई है USDT को लेकर और TRON को लेकर। तो यहाँ पे USDT डीपैग हो सकता है और इसी के साथ TRON की भी वैल्यू नीचे जा सकती है। रीज़न ये है कि जो टेररिस्ट ग्रुप है ISIS, तो वो एक्चुअल में TRON बेस्ड USDT को यूज़ करते हैं 2022 में और इन्होंने दो मिलियन डॉलर की ट्रांजैक्शन करी है। तो इस चीज़ को मैं थोड़ा और डिटेल में बताऊंगा और आपको थोड़ी सी सावधानी बरतनी है। हालांकि ऐसा बिल्कुल नहीं होने वाला कि सारी क्रिप्टो करेंसीज नीचे करेंगी, लेकिन इसका इंपैक्ट बहुत बुरा पड़ने वाला है। तो शॉर्ट टर्म में BTC भी नीचे जा सकता है, इवन बाकी ऑल्ट कॉइन्स भी नीचे जा सकते हैं। तो वीडियो पूरा देखते रहना, आप इसे लाइक कर दो। चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आप तक आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन हमेशा पहुंचते रहें। तो हमेशा जब भी गवर्नमेंट बात करती है रूल्स एंड रेगुलेशंस को लेकर और क्रिप्टो करेंसीज के ऊपर ब्लैंकेट बैन लगाती है, तो उसके पीछे मेन रीज़न यही होता है कि क्रिप्टो करेंसीज को यूज़ ना किया जाए ह्यूमन ट्रैफिकिंग के लिए या फिर टेररिज्म के लिए या किसी भी ऐसी गलत एक्टिविटीज़ के लिए। तो यही चीज़ सामने आई है, जो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस हैं उन्होंने सेंट्रलाइज एक्सचेंजेस को यूज़ किया है, ब्लॉकचेन इंटेलिजेंस फर्म को यूज़ करते हुए इन्होंने अपना पैसा इधर से उधर किया है। तो ISIS ने हमेशा क्रिप्टो करेंसीज को यूज़ किया फंड रेजिंग के लिए, क्योंकि यहाँ पे ट्रांजैक्शन सामने नहीं आती, हवाला यूज़ नहीं करना पड़ता, ट्रांजैक्शन बिल्कुल सीधा हो जाती है एक वॉलेट से दूसरे वॉलेट में, चाहे वो किसी भी कंट्री में हो, बिना गवर्नमेंट के किसी भी तरीके की इंटरवेंशन से, यानी कि गवर्नमेंट इस चीज़ में इंटरफेयर ही नहीं कर सकती। तो एक्चुअल में ब्लॉकचेन एनालिटिक्स फर्म है एक TRM के नाम से, तो TRM लैब्स ने ये चीज़ हमें बताई है कि मल्टीपल प्रो ISIS जो ग्रुप है ताजिकिस्तान के, उन्होंने दो मिलियन डॉलर इकट्ठे किए हैं USDT के द्वारा और ये 2022 की एक्टिविटीज़ हैं। तो एक्चुअल में ये पैसा यूज़ किया जा रहा था रिक्रूटिंग के लिए, फाइटर्स को रिक्रूट करने के लिए ISIS के लिए, जो कि खासकर ISKP के लिए किए गए, यानी कि इस्लामिक स्टेट खुरासन प्रोविंस, जो कि AHFGHANISTAN का ही प्रोविंस है। तो अननेम्ड सेंट्रलाइज्ड एक्सचेंजेस को यूज़ किया गया है फंड्स को कैश आउट करने के लिए। अननेम्ड मतलब बिना किसी नाम के। लेकिन TRM लैब्स ने इस चीज़ को ट्रेस कर लिया, मनी को ट्रेस कर लिया, इवन एक्सचेंजेस को भी नोटिफाई कर दिया है कि आपके एक्सचेंज के ऊपर गलत एक्टिविटीज़ चल रही हैं, खासकर टेररिज्म को हेल्प मिल रही है क्रिप्टो करेंसीज की, जो कि बहुत ही गलत है। और एक्सचेंज ने भी इस चीज़ का साथ दिया, उन्होंने जितने भी यूज़र्स थे उनको आइडेंटिफाई किया, रिपोर्ट किया लोकल अथॉरिटीज़ को। और जून 2022 को जो सीनियर ISIS फंड रेजर हैं शामिल हुकूमतव, उनको टर्की से अरेस्ट भी कर लिया गया था। तो ये एक्टिविटी तो पुरानी है, लेकिन न्यूज़ अभी बिल्कुल अभी ही सामने आई है, कुछ एक दो घंटे पहले सामने आई है, क्योंकि इसी के साथ और भी ISIS ग्रुप हैं जो कि प्रो ग्रुप्स हैं और उन्होंने पाँच लाख सत्रह हज़ार डॉलर इकट्ठे किए हैं, जो कि इंडोनेशियन बेस्ड एक्सचेंज के द्वारा किए गए हैं। और यही चीज़ Wazirx के ऊपर भी बार बार आ रही थी कि शायद Wazirx भी इस चीज़ में तो नहीं है, क्योंकि इंडिया में क्या है कि जो पैसा चाइना में भेजा जा रहा था Binance और Wazirx को यूज़ करते हुए, जो कि खासकर लोन ऐप्स या फिर ऐसी ही गेमिंग ऐप्स को यूज़ करके पैसा वहाँ पे सेंड किया जा रहा था। तो ये पैसा इकट्ठा किया जा रहा था ISIS मेंबर्स को सीरियन कैंप से फ्री करने के लिए। तो ये जो अमाउंट इकट्ठा किया जा रहा था कैंपेन के द्वारा किया जा रहा था और बहुत बड़े अमाउंट्स में आया, लगभग दस हज़ार डॉलर ईच पर्सन ने डोनेट किया है ताकि जो ISIS मेंबर्स हैं उनको फ्री किया जाए। बिल्कुल ऐसे ही जो ISIS के एफिलिएट्स पाकिस्तान में हैं, वहाँ भी चालीस हज़ार डॉलर इकट्ठे किए गए, रेज किए गए पिछले बारह महीनों के अंदर।
लेकिन ये जो इकट्ठे किए गए थे ये विक्टिम्स ऑफ अर्थक्वेक के लिए इकट्ठे किए गए थे, जो कि टर्की एंड सीरिया में हुआ था फरवरी 2023 में, यानी कि उनकी हेल्प करने के लिए। एक और फाउंडेशन है अल अजाइम फाउंडेशन, जो कि मीडिया प्रोडक्शन है, प्रो आईएसएस मीडिया ऑर्गेनाइजेशन है AFGHANISTAN की, तो उन्होंने भी फंड रेजिंग करी है और उनके पास भी लगभग दस हज़ार डॉलर रिसीव हुए हैं। यानी कि इसी तरीके से बहुत आसानी से आईएसएस जैसे ग्रुप्स हैं जो वो बहुत आसानी से काम कर रहे हैं। लेकिन बात यहाँ पे सामने आई है USDT की और टी आर सी ट्वेंटी की, TRON बेस्ड USDT की बात करी जा रही है। तो न्यूज़ वालों को शायद नहीं पता होगा, तो एक्चुअल में टी आर सी ट्वेंटी तो सिर्फ एक ब्लॉकचेन ही है, यानी कि USDT को अगर हम TRON ब्लॉकचेन के ऊपर ट्रांजैक्ट करते हैं तो वो TRON नहीं बल्कि वो टी आर सी ट्वेंटी चेन रहती है। अब इसकी वजह से एक नेगेटिविटी फैल सकती है कि TRON की वैल्यू नीचे गिरे, कि हाँ शायद TRON को यूज़ किया जा रहा है या फिर USDT को यूज़ किया जा रहा है, जिस कारण आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है, स्टॉप लॉस लगा के रखना है USDT में और TRON में भी, ताकि ये न्यूज़ फैलने से पहले पहले आपका या तो स्टॉप लॉस हिट हो जाए या फिर एटलीस्ट आप एक सेफ मोड में रहें ताकि आपका कोई बड़ा लॉस ना हो। इसके अलावा अगर आपको किसी भी कॉइन के बारे में कोई भी अपडेट चाहिए, किसी भी प्रोजेक्ट के बारे में, नीचे कमेंट कर दीजिए, मैं नेक्स्ट वीडियो में कवर करने की कोशिश करूंगा। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा है please like and share this video और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर भी करें, और इसी के साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आप तक आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन हमेशा पहुंचते रहें। Stay tuned, thank you.